इस video में अपन देखेंगे कि which material is used for making electric plug switches and plug board and why. मतलब कौन सा मटेरियल जो है, कौन सा मटेरियल है जो इलेक्ट्रिक प्लग स्विचेस और plug बोर्ड बनाने के काम में आता है और क्यों आता है। ये क्वेश्चन जो है वो एसएससी जेई 2018 में पूछा गया था। देखो इसको जो इंटरव्यू वगैरह उसमें एक तरीके से और पूछा जाता है कि why an electrical switches plugs and sockets are made up of thermosetting plastic, कि ये अपने स्विचेस plugs वगैरह thermosetting plastic के क्यों बनाए जाते हैं। तो देखो अगर आप सोच रहे हो कि इस क्वेश्चन के आंसर thermosetting plastic है तो वो पूरा सही नहीं है। क्यों? thermosetting plastic आपको इसके ऑप्शन में ही नहीं मिलेगा। अब देखो कि इसका अपन देखते हैं कि आंसर क्या होगा। तो सबसे पहले अपन thermosetting plastic से ही शुरू करते हैं कि thermosetting plastic होता क्या है। thermosetting plastic जो है वो एक पॉलीमर है, उसके लिए लिखा है कि which can withstand high temperature, मतलब एक ऐसा पॉलीमर है जो, जो हाई टेम्परेचर को टॉलरेट करने की कैपेबिलिटी रखता है या क्षमता रखता है। अब देखो इसकी एक प्रॉपर्टी और देखो, ये कहता है कि once harden these can not be reformed और recycle even with the application of heat. कहने का ये मतलब है कि अगर मैं इसको एक बार माउल्ड कर दूं या इसको किसी हार्ड सब्सटेंस में एक बार बना दूं, अब उसके बाद मैं इसको वापस से रिफॉर्म नहीं कर सकता, मैं इसको वापस नहीं बना सकता, ना मैं इसको रिसाइकिल कर सकता हूं। इवन अगर मैं इसको इसके बाद हीट भी दूं उसके बाद भी मैं इसको रिफॉर्म या रिसाइकिल नहीं कर सकता। इसके कहने का ये मतलब है, मैं इसको फिर से बोल देता हूं, मतलब एक बार अपन ने इसको माउल्ड कर दिया ना या बना दिया, उसके बाद मैं इसको हीट देने के बावजूद भी मैं रिफॉर्म या रिसाइकल नहीं कर सकता हूं, वो बन गया तो बन गया, ठीक है। अब देखो ये जो अपना thermosetting plastic है, इसके एग्जाम्पल में आता है एक तो वल्कनाइज रबर और बेकेलाइट, ठीक, ठीक है। देखो वल्कनाइज रबर और बेकेलाइट किसका एग्जाम्पल है? thermosetting plastic का। ये जो बेकेलाइट है ना, ये काम में आता है Electrical switches और प्लग, plugs को बनाने के लिए। तो देखो इसका जो आंसर है वो तो होगा बेकेलाइट। अब क्यों होगा तो वो अब अपन देखेंगे। तो देखो मैं शुरू करता हूँ बेकेलाइट के बारे में। देखो बेकेलाइट जो है ना वो एक पॉलीमर है, ठीक है, और उसका फॉर्मूला ये मैंने यहाँ पे लिख रखा है। ये फॉर्मूला इतना इंपॉर्टेंस का नहीं है, एक तरीके से पॉलीमर है, ये मोनोमर है, उसकी लॉन्ग चेन एन है। अब देखो ये लिख रखा है बेकेलाइट, जो बेकेलाइट एक बात और बता दूं, बेकेलाइट जो है वो इसका कमर्शियल नेम है। बेकेलाइट एक प्लास्टिक है या मैं बोल दूं पॉलीमर है जो सिंथेटिक कंपोनेंट से बना है। सिंपल सी बात लिख रखी है। अब देखो सिंथेटिक कंपोनेंट कौन कौन से, एक तो फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड। ये जो बेकेलाइट बना है ये फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड के पॉलीमराइजेशन से बना है। और इसके जब अपन यूज पढ़ने जाते हैं ना बेकेलाइट के, तो सिंपल से इसके जो यूज है ना, it is used in manufacturing of electric switches, plugs and socket. देखो ये अपने क्वेश्चन का आंसर आ गया कि बेकेलाइट जो है वो Electric switches, plugs और सॉकेट्स बनाने के काम में आता है, और machine parts of electrical system, जो मशीन के पार्ट है इलेक्ट्रिकल सिस्टम के, वो भी बनाने के काम में आता है। देखो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात ये रखना कि non conductive part of electrical device, जो इलेक्ट्रिकल डिवाइस है उनके सिर्फ नॉन कंडक्टिव पार्ट बनाने के काम में आता है ये अपना बेकेलाइट, कंडक्टिव पार्ट नहीं बनाना है क्योंकि इसकी प्रॉपर्टी कुछ ऐसी है।
अब देखो आगे अपन देखते हैं कि भाई why use in making switches and plugs, मतलब ये नॉन कंडक्टिव पार्ट्स जैसे कि स्विचेस और plugs ही बनाने के काम में अपन इसको क्यों लेते हैं, कौन सी ऐसी प्रॉपर्टीज में। तो देखो भाई सबसे पहली जो प्रॉपर्टी है ना, इसकी जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो लो है। अपन चाहते हैं क्या कि अपन स्विच पे हाथ लगाएँ और वो कंडक्ट कर जाए, वो अपने आप थ्रू करंट को पास कराए, क्योंकि अपन को पता है बैक साइड में तो इसके वायर कनेक्टेड हैं, लेकिन अपन नहीं चाहते कि इसके अंदर करंट आए, इसलिए, इसलिए ये जो होता है अपन बैकेलाइट को काम में लेते हैं, क्योंकि उसकी जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो क्या है, बहुत ही लो है। आप इसको इस तरीके से भी बोल सकते हो कि रेजिस्टेंस टू इलेक्ट्रिक करंट, वो इलेक्ट्रिक करंट को क्या करता है, बहुत ही ज्यादा हाई रेजिस्टेंस देता है। दूसरा ये हाई हीट रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस है मतलब आपको पता है प्लग के अगर मैं दूसरी तरफ की बात करूँ तो हीट भी डेवलप होती है, जैसे कि सॉकेट की भी बात करूँ तो अंदर की तरफ तो हीट भी डेवलप होती है, लेकिन ये हीट बाहर की तरफ ना आए, ठीक है ना, इसके थ्रू फ्लो नहीं करे, ठीक है, तो इसलिए इसको हो, क्या कैसा होने की जरूरत है, हाई हीट रेजिस्टेंस, मतलब हीट के फ्लो को भी ये क्या दे, रेजिस्टेंस दे, या फिर मैं इसको दूसरे शब्दों में बोल दूं पुअर कंडक्टर ऑफ हीट होता है, इसीलिए भी अपन इसको सॉकेट्स वगैरह या नॉन कंडक्टिव पार्ट्स बनाने के काम में लेते हैं। देखो दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो है ना इसका कि भाई ये क्यों काम में लेते हो, तो देखो इसकी एक और प्रॉपर्टी है, it can be quickly and easily moulded into nearly infinite shape. इसको अपन क्या कर सकते हैं, मोल्डेड मतलब मैं पहले आपको मोल्डेड बता दूं, सॉरी, मोल्डेड मतलब किसी शेप में किसी का इसको शेप देना, मतलब to make something in a particular shape. अपन किसी भी चीज को किसी भी चीज में ढाल सकते हैं, ठीक है ना, सांचे में डाल के उसको ढाल सकते हैं। तो इसको जो ढालना है ना बहुत ही आसान है और बहुत ही ये जल्दी ढल जाता है किसी भी दूसरे शेप में, और अपन को अपन इसको एक दो नहीं इनफाइनाइट शेप्स दे सकते हैं, ठीक है। और फिर दूसरी बात इसकी ये वाली भी आती है कि एक बार इसको ना, इसको अपन ने माउल्ड किया ना, इसको अपन ने कोई आकार दिया, ये फिर से मेल्ट नहीं होगा और ना ही ये रिसाइकल हो सकता है। कहने का मतलब कि एक बार मैंने इसको किसी भी आकार में अगर ढाल दिया ना, उसके बाद ना तो ये हीट से मेल्ट होता है और ना ही अपन इसको रिसाइकल कर सकते हैं। देखो तीसरा एक कारण ये भी है कि लाइट वेट होता है और ड्यूरेबल होता है, ठीक है। और तीसरा फोर्थ जो कारण है वो होता है कि resistance to chemical action and also non flammable. ये केमिकल एक्शन को रेजिस्ट करता है और दूसरा नॉन फ्लेमेबल होता है, मतलब ज्वलनशील नहीं होता, आग नहीं पकड़ता। तो इसलिए अपन देखो ये बैकलाइट को काम में लेते हैं।